Hello everyone, welcome to kitchen champ. आज हम बहुत ही चटपटा और टेस्टी नाश्ता बनाने जा रहे हैं और वो भी रोटी से बनाएँगे। चाहे तो ठंडी रोटी हो, रात की बची हुई या फिर ताज़ा हो, तो बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस नाश्ता बनता है और बहुत ही कम समय बनकर तैयार हो जाता है। तो आइए शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने रोटियाँ ली हैं तीन चार, तो ये मैंने ताज़ा ली हैं, ठंडी नहीं है। आप ठंडी भी ले सकते हैं। यहाँ पर मैंने कढ़ाई रख दी है और गैस भी ऑन कर दिया है। अब डाल देंगे दो चम्मच सरसों का तेल और तेल अच्छी तरह से गर्म हो जाने के बाद में डाल देंगे एक चम्मच जीरा। तो जीरा अच्छे चटक चुका है। अब हम डालेंगे यहाँ पर एक बारीक प्याज कट किया हुआ और इस प्याज को अच्छे से पकने देंगे, यानी ब्राउन कलर आने तक पकाएँगे। तो प्याज को मैंने दो से तीन मिनट तक के लिए पकाया है। तो प्याज हमारा पक चुके हैं, कच्चापन दूर हो चुका है। अब यहाँ पर मैंने तीन आलू लिए हैं, इनको बॉईल कर लिया है, उसके बाद में हाथों से मैश कर लिया है। अब हम डाल देंगे आलू को दो से तीन मिनट तक के लिए पकने देंगे अच्छी तरह से। आलू अच्छे से पक चुके हैं। अब हम इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे, आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे और उसके बाद में आधा चम्मच डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच अमचूर पाउडर डाल देंगे और एक चम्मच जीरा पाउडर डाल देंगे और आधा चम्मच गरम मसाला डाल देंगे। अब सारे मसालों को अच्छे से मिक्स करेंगे और पकने देंगे एक दो मिनट तक के लिए। तो इसमें मसाले अपने मनपसंद के और भी डाल सकते हैं और जो नहीं पसंद उसको स्किप कर सकते हैं। लेकिन ये स्टफिंग जितनी चटपटी बनेगी उतना ही हमारा नाश्ता टेस्टी बनेगा। मसाले अच्छी तरह से पक चुके हैं। अब हम इसमें कटा हुआ हरा धनिया पत्ता डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब गैस ऑफ कर देंगे और स्टफिंग को ठंडा होने के लिए रख देंगे। यहाँ पर मैंने एक बोल ले ली है और इस बोल में आधा कटोरी बेसन की डाल देंगे। तो इस बेसन का हम घोल बनाएँगे नाश्ते के लिए। तो मैं इस बेसन की आधा कटोरी बेसन की चार रोटियों के लिए यूज़ करूँगी। तो चार रोटियों के लिए ये बेसन सही है। अब इसमें कुछ मसाले डालेंगे। तो टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दिया है मैंने और आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। अब इसके बाद में डालेंगे एक चम्मच अजवाइन। अब पानी डालेंगे और अच्छी तरह से मिक्स करेंगे इस घोल को। इसमें एक भी गुठलियाँ नहीं रहनी चाहिए। तो घोल हमारा इसी तरह का होना चाहिए। यहाँ पर मैंने चार रोटियाँ ली हैं। यह चार रोटियाँ चार लोगों के लिए काफ़ी हैं। आप कितने लोगों के लिए बना रहे हैं यह आपको देख के बनाना होगा। तो यहाँ पर मैंने एक रोटी ले ली है और इस रोटी के ऊपर जो हमने इस आलू की स्टफिंग बनाई थी ये अच्छी तरह से ठंडी हो चुकी है। अब हम इसको सेट कर देंगे। तो अच्छी तरह से मैंने स्टफिंग को सेट कर दी है। अब हम चाकू की सहायता से कट कर लेंगे। आप कट अपने पसंद के अनुसार कर सकते हैं, कैसा भी शेप दे सकते हैं। तो मैंने ट्रायंगल शेप में रोटी को कट कर लिया है। अब सभी को उठाकर एक प्लेट में डालेंगे।
इसी तरह सभी को बनाकर तैयार कर लेंगे। अब यहाँ पर जो हमने घोल बनाया था बेसन का, इसके अंदर ये जो हमने ट्रायंगल कट किए हैं नाश्ते वाले, तो एक डुबोएंगे इस तरह से, उसके बाद में हाथ से निकाल लेंगे। अब यहाँ पर मैंने गैस के ऊपर तेल रखा है और तेल अच्छी तरह से गर्म हो जाने के बाद में इसके अंदर डालते जाएंगे। इसी तरह से उसी बेसन के अंदर डुबो डुबो करके और तेल के अंदर डालते जाएंगे। तो तेल के अंदर मैंने पहला बैच डाल दिया है। फ्लेम मीडियम रखेंगे और इनको एक साइड से पक जाने के बाद में दूसरी साइड पलट देंगे। इनको पकने में ज़्यादा समय नहीं लगता है, क्योंकि रोटी भी पकी हुई थी, आलू की स्टफिंग भी पकी हुई थी। सिर्फ और बेसन जो हमने बाहर से कोट किया है वही कच्चा है, तो वो तुरंत पक जाता है। तो नाश्ता हमारा पक चुका है। अब एक झारे के अंदर निकाल लेंगे। इसी तरह सभी को बनाकर तैयार कर लेंगे। तो नाश्ता हमारा तैयार है। ये बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस बना है और ये बहुत ही सॉफ्ट बना है अंदर से। अगर आप इस नाश्ते को बनाएंगे तो किसी को पता भी नहीं चलेगा कि भी रोटी का बनाया है यह नाश्ता। अगर यह वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। थैंक्स दोस्तों, tata, take care, bye bye. नई रेसिपी के साथ फिर मिलते हैं।